नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संदीप और मैं आप लोगों को आज बताऊंगा कि मोबाइल का जो shorting प्रॉब्लम है वो क्या है और मोबाइल का जो shorting प्रॉब्लम आता है वो कहाँ से आता है और इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है। वो सब बातें मैं यहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल इजी तरीके से बताऊंगा दोस्तों, ठीक है। तो video को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए। तो जैसे कि आप देख पा रहे दोस्तों, मैं मोबाइल का जो सर्किट डायग्राम है वो यहाँ पर ड्रॉ करके रखा है। तो उससे पहले आप लोगों को बता दूं दोस्तों, ये मोबाइल का जो shorting प्रॉब्लम आता है वो ज़्यादातर कहाँ से आता है। तो ये ज़्यादातर कैपेसिटर और डायोड से आता है, जो सप्लाई को फिल्टर और मेंटेनेंस के लिए लगा रहता है। और ये कंपोनेंट VBAT plus and GND के बीच में रहता है। और ये किसी कारण की वजह से लीकेज हो जाए या तो कंपोनेंट अंदर ही अंदर आपस में जुड़ जाए, इसी वजह से shorting का प्रॉब्लम आता है। तो लीकेज हो जाने से mobile half shorting होता है और जो कंपोनेंट अंदर ही अंदर आपस में जोड़ जाता है वो फुल शॉर्ट हो जाता है। और मैं तो सिर्फ यहाँ पर कैपेसिटर और डायोड की शॉर्ट के बारे में बोल रहा हूँ, और आईसी भी शॉर्ट होता है क्योंकि आईसी के अंदर भी वो सेम कंपोनेंट लगा रहता है। अगर उसके अंदर जो कैपेसिटर और डायोड है वो किसी कारण की वजह से शॉर्ट हो जाए तो ये सेम प्रॉब्लम दिखाई देगा। तो आप लोग तो जानते होंगे मोबाइल की पीसीबी के अंदर कैपेसिटर देखने में कैसा होता है और डायोड देखने में कैसा होता है। तो फिर भी मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ दोस्तों, जो लोग नहीं जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों स्क्रीन पर देखिए, ये जो मैं आप लोगों को ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ दोस्तों, ये कैपेसिटर है। जो कैपेसिटर सप्लाई को फिल्टर करने के लिए लगा रहता है वो देखने में ऐसा ही होता है। और अभी बात करेंगे डायोड के बारे में। तो देखिए दोस्तों, ये जो मैं आप लोगों को ड्रॉ करके दिखा, ये डायोड है दोस्तों। ये जो मैं आप लोगों को डायोड और कैपेसिटर को शो किया है, वो डायोड और कैपेसिटर जो सप्लाई को फिल्टर और मेंटेनेंस करता है वो देखने में ऐसा ही होता है। तो दोस्तों मैं तो आप लोग को यहाँ पर बता दिया हूँ कि shorting प्रॉब्लम क्या है और ये कहाँ से आता है, और अब मैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा बिल्कुल इजी तरीके से, ठीक है। तो ठीक है, यहाँ पर ध्यान से देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताऊँ। तो पहले मैं आप लोगों को इस पीसीबी डायग्राम के बारे में बता दूँ। तो यहाँ पर देखिए, ये बैटरी कनेक्टर है और इनमें से 3.7 वोल्ट इनपुट होता है और ये किसी किसी मोबाइल में 3.7 से ज़्यादा वोल्ट की बैटरी होती है और उस मोबाइल में वो वोल्टेज सहन करने में क्षमता है। तो ज़्यादातर जो मोबाइल में दिखा जाता है दोस्तों वो 3.7 वोल्ट की बैटरी दिखा जाता है। तो ये जो बैटरी कनेक्टर से बैटरी का जो वोल्टेज इनपुट होता है और ये वोल्टेज इनपुट होने के बाद जहाँ से इसका आउटपुट स्टार्ट होता है ठीक उस जगह में कैपेसिटर और डायोड लगा रहता है। मोबाइल का जो बैटरी का सप्लाई है वो फिल्टर और मेंटेनेंस के लिए, तो ये किसी किसी मोबाइल में डायोड रहता है और किसी मोबाइल में डायोड नहीं रहता है। तो एंड्रॉयड मोबाइल में जो ज़्यादा दिखा जाता है उनमें डायोड रहता है। तो इस डायग्राम में देखिए दोस्तों, ये जो मैं आप लोगों को एक कैपेसिटर और एक डायोड यहाँ पर ड्रॉ करके दिया, ये इसका जो बैटरी का आउटपुट वोल्टेज है वो फिल्टर और मेंटेनेंस के लिए इसमें लगा हुआ है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जो मैं लाइनिंग यहाँ पर ड्रॉ करके दिया है ये VBAT का प्लस का लाइनिंग है और ये PCB के अंदर है, ये ऐसे नहीं दिखाई देता है। और ये लाइनिंग जहाँ पर VBAT plus voltage की आवश्यकता ठीक उस जगह में पहुँचता है। और आप लोगों को समझाने के लिए मैं यहाँ पर कुछ IC को ड्रॉ करके दिया, जैसे पावर IC, ringer IC और BT IC और PFO। इन्हीं सभी IC में जो वोल्टेज इनपुट होता है ठीक उससे आगे वो कंपोनेंट आप लोगों को नज़र आएगा जो वोल्टेज को फिल्टर और मेंटेनेंस करते हैं। और ये जो वोल्टेज सप्लाई फिल्टर करने के लिए कंपोनेंट लगा हुआ है उनमें से अगर एक कंपोनेंट शॉर्ट हो जाए तो आप लोगों को पूरे जितने कंपोनेंट हैं दोस्तों उस लाइनिंग की बीच में वो सभी शॉर्ट दिखाएगा। अगर वो हाफ शॉर्ट है तो हाफ शॉर्ट दिखाएगा, वो फुल शॉर्ट है तो फुल शॉर्ट दिखाएगा। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा मोबाइल का जो वैल्यू है वो किस तरह से चेक करते हैं, ठीक है। तो इसको चेक करने के लिए मीटर को कंटिन्यूटी रेंज में सेट कर लीजिए और उसके बाद ब्लैक प्रोब को पॉजिटिव पर रख के और रेड को ग्राउंड पर रख के रीडिंग करें। और इसमें आपको 250 से 600 रीडिंग आना चाहिए, ठीक है, उसके बीच में। और उसके बाद रेड को पॉजिटिव पर और ब्लैक को ग्राउंड पर रख के रीडिंग करें और इनमें आपको कोई रीडिंग नहीं आना चाहिए। जैसे यहाँ पर लेफ्ट साइड में दिखाई दे रहा है दोस्तों 1 है, वो ऐसे ही रहेगा, ठीक है। मीटर की राइट साइड में कोई रीडिंग नहीं आना चाहिए। अगर उसमें रीडिंग नहीं आता है तो मान लीजिए मोबाइल ओके है। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, मेरे पास 3 मोबाइल है और 3 मोबाइल को मैं अभी आप लोगों को चेक करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो एक एक करके चेक करते दोस्तों। तो पहले इस मोबाइल को चेक करते और देखते हैं कौन मोबाइल में क्या प्रॉब्लम है या सही है। तो इसको चेक करने के लिए पहले ब्लैक प्रोब को पॉजिटिव पर और रेड को ग्राउंड पर रख के रीडिंग करते हैं दोस्तों। और इसमें आपको 250 से 600 के बीच रीडिंग आना चाहिए। देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल सही रीडिंग आ रहा है, ठीक है। और अभी साइड चेंज करते इनमें आपको कोई रीडिंग नहीं आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर ये जो 1 लिखा है ये ऐसे ही रहेगा, देखिए। तो ये सही मोबाइल है, ये ओके मोबाइल है, इनमें कोई शॉर्ट की प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और अभी इस मोबाइल को साइड में रखते हैं और ये मोबाइल को चेक करते हैं।
तो इसको चेक करने के लिए आपको फिर से वही प्रोसेस करना है। ब्लैक प्रोब को पॉजिटिव पर और रेड को ग्राउंड पर रख के रीडिंग करना है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये 1 रीडिंग आ रहा है, यानी ये मोबाइल फुल शॉर्ट है। जहाँ पर 250 से 600 रीडिंग आना चाहिए, वहाँ पर 1 रीडिंग आ रहा है, यानी ये मोबाइल शॉर्ट है। तब भी आप लोगों को मैं साइड चेंज करके दिखा, देखिए ये भी सेम रीडिंग आ रहा है, यानी ये मोबाइल फुल शॉर्ट है, ठीक है। तो अभी इसको साइड में रखते हैं और अभी इस मोबाइल को दिखाते हैं दोस्तों आप लोगों को। इसको रीडिंग करते हैं, वही ब्लैक को पॉजिटिव पर और रेड को ग्राउंड पर रख कर रीडिंग करते हैं। और यहाँ पर देखिए, ये तो नॉर्मल रीडिंग सही बता रहा है। और अभी रेड प्रोब को पॉजिटिव पर और ब्लैक को ग्राउंड पर रख कर रीडिंग कर, और इनमें आपको कोई रीडिंग नहीं आना चाहिए। और देखिए इसमें रीडिंग दिखा रहा है, यानी इस मोबाइल में half shorting का प्रॉब्लम है, ठीक है। इस साइड में कोई रीडिंग नहीं आना चाहिए, में रीडिंग आ रहा है, यानी इस मोबाइल में half shorting का प्रॉब्लम है। तो दोस्तों मैं तो आप लोगों के बाद दिखा दिया है कि मोबाइल का जो शॉर्टिंग प्रॉब्लम है वो कैसे चेक करते हैं, और अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे शॉर्टिंग प्रॉब्लम को फाइंड करते हैं। तो ये फाइंड करने से पहले आप लोगों को जानना ज़रूरी है, जो कंपोनेंट प्लस और ग्राउंड के बीच में है दोस्तों, उस सप्लाई को फिल्टर करने के लिए, तो उसको आप लोग कैसे पहचान पाएंगे वो मैं आप लोगों को अभी यहाँ पर दिखाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों उस कंपोनेंट को पहचानने के लिए मोबाइल का जो बैटरी कनेक्टर है, उस बैटरी कनेक्टर में ये जो मल्टीमीटर का रेड प्रोब है वो पॉजिटिव पर रख दीजिए, ठीक है, यानी बैटरी कनेक्टर की प्लस पोल में। और ये जो ब्लैक प्रोब है दोस्तों, इसको आप लोग पीसीबी के अंदर जो कैपेसिटर है, जो मैं पहले आप लोग को दिखाया था, वो वाला कैपेसिटर को आप लोगों को एक साइड करके टच करके चेक करना है। और जिस कैपेसिटर या तो डायोड की साइड में कंटिन्यूटी यानी जीरो रीडिंग आएगा, वो मान लीजिए कि पॉजिटिव लाइन के बीच में वो कंपोनेंट है, और उस कंपोनेंट की अपोजिट साइड में आप लोगों को ग्राउंड मिलेगा। ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, वो ग्राउंड को भी आप लोगों को टेस्ट करना है। तो ठीक है, मैं आप लोगों को एक कंपोनेंट को टेस्ट करके दिखा रहा हूँ दोस्तों। देखिए इस साइड में इसका कंटिन्यूटी आ रहा है, देखिए जीरो रीडिंग आ रहा है, यानी इसके साथ प्लस का लाइनिंग है। और अभी इसमें तो पावर आईसी नहीं है, वो यही पावर आईसी है और यही सीपीयू है। तो इसका पावर सप्लाई को चेक करते हैं जहाँ से इसका वोल्टेज इनपुट होता है, और जो कंपोनेंट इस सप्लाई को फिल्टर करने के लिए लगा रहता है वो चेक करते हैं। देखिए दोनों कैपेसिटर को मैं चेक किया है, उनमें नहीं आता है करंट। और यहाँ पर देखिए दोस्तों ये जीरो रीडिंग आ रहा है, यानी इनमें से प्लस का सप्लाई इनपुट होता है। और अभी इस कैपेसिटर की ऑपोजिट साइड में रीडिंग करते हैं दोस्तों, इसका ऑपोजिट साइड में ग्राउंड है कि नहीं तो पता चल जाएगा दोस्तों। ये यही फिल्टरेशन के लिए है, तो ठीक है चेक करते हैं। और देखिए दोस्तों इनमें भी जीरो रीडिंग आ रहा है, यानी इसके साइड में ग्राउंड है और ये सप्लाई को फिल्टर करने के लिए लगा हुआ है। तो मैं तो आप लोगों को यहाँ पर दिखा कैसे कंपोनेंट को फाइंड करते हैं कि वही पॉजिटिव और ग्राउंड के बीच में फिल्टर करने के लिए लगा हुआ है। और अभी मैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा दोस्तों, चाहे हाफ शॉर्ट हो या फुल शॉर्ट। हाफ शॉर्ट या फुल शॉर्ट को फाइंड करने के लिए 4.2 वोल्ट बैटरी इस्तेमाल किया जाता है। तो इनमें तो पता चलता है शॉर्ट कहाँ है, तो इसमें रिस्क भी होता है आईसी या तो कुछ कंपोनेंट जलने में। तो इसलिए आप लोग को एक बेस्ट ऑप्शन बता वो है ये देखिए, मैं जो आप लोगों को ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ और इसमें मैं स्टेप भी लिख के दिया हूँ। ये ज़्यादातर जहाँ से शॉर्टिंग का प्रॉब्लम आता है, जो स्टेप मैं आप लोग यहाँ पर लिख के दिया हूँ वही कर लीजिए। तो पहले आपको क्या करना है, बैटरी कनेक्टर के पास जो कैपेसिटर और डायोड रहता है सप्लाई को फिल्टर करने के लिए, वो पहले आप लोगों को रिमूव करना है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है दोस्तों, जो PF या तो RFIC के पास जो कैपेसिटर है वो पहले आप लोगों को रिमूव करके देखना है। उसके बाद भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो जो पावर IC के पास कैपेसिटर लगा हुआ है वो भी आप लोगों को रिमूव करके देखना है। यानी जो भी कंपोनेंट सप्लाई को फिल्टर करने के लिए लगा रहता है वो आप लोगों को रिमूव करके देखना है। दोस्तों एक बात बता दूं, जो कंपोनेंट को रिमूव किया है उस जगह में सेम कंपोनेंट लगाना होगा, नहीं तो बाद में मोबाइल में प्रॉब्लम हो सकता है। तो मैं पहले ही बहुत सारे मोबाइल का हाफ शॉर्ट और फुल शॉर्ट रिमूव करने की वीडियो बना कर रखा है और उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा और वहाँ पर मैं प्रैक्टिकली करके दिखाया है, आप लोग चाहे तो वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों मेरे ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए। Thank you for watching दोस्तों, thank you.